हेलो ऑल, <laughs> कैसे हो आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। सो गाइज़, आज की जो हमारी रीडिंग है और वो हम करने वाले हैं आपके पार्टनर के लिए ही हम रीडिंग करेंगे और हमारी रीडिंग रहने वाली है। हमारा आज का जो टॉपिक रहेगा वो ये रहेगा कि KYA AAP HAR WAQT UNKE DIMAG ME REHTE HO, ठीक है। ये हम आ, आज की इस रीडिंग में देखने वाले हैं, ठीक है। सो गाइज़, मेरे साथ आप लोग बने रहें, रीडिंग लास्ट तक ज़रूर देखें ताकि आपको पूरी अच्छे से रीडिंग को समझ में आ, आए, ठीक है। रीडिंग आपको अच्छे से समझनी चाहिए और चलो हमारे साथ बने रहो आप। रीडिंग स्टार्ट करते हैं guys. Please universe please guide me, please universe please guide me. जो भी व्यूअर देख रहे हैं प्लीज़ गाइड मी। जो भी व्यूअर देख रहे हैं, क्या उनके पार्टनर, उनके पार्टनर के ये माइंड में रहते हैं या नहीं? Please guide me, please guide me. So general reading है। जनरल रीडिंग में बहुत सारे लोगों की एनर्जीज को लेकर के हम रीड करते हैं और जनरल रीडिंग मतलब यही है कि जो चीज़ें आपके साथ रेजोनेट करती है उनको लें, जो चीज़ें रेजोनेट नहीं करती हैं उनको बिल्कुल भी ना लें, ठीक है। चलिए, please universe please guide me, please please guide me, please guide me. Seven of wands. Hmm, so क्या हर वक्त आप इनके माइंड में रहते हो? Please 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 guide me. Three of cups, okay, please guide me. Queen of cups, okay. So और हम देखते हैं cards. Please please guide me. The high priestess, okay. Please universe please guide me, please guide me, please universe please guide me. Five of wands, okay. तो चलो देखते हैं बॉटम ऑफ द डेक है एस ऑफ वैंड्स का card, bottom of the deck, ठीक है। तो चलो रीडिंग स्टार्ट करते हैं। सो गाइज, यहाँ पे जो कार्ड्स है मेरे पास उसके अनुसार से मुझे जो है साइन मैं आपको बता देती हूँ। साइन है मेरे पास यहाँ पे Aries, Leo, Sag, Cancer, Scorpio, Pisces, ठीक है। यहाँ पे दो स्पेशल साइन है मेरे पास, ठीक है।
तो चलो रीडिंग देखते हैं हम। सो गाइज़ यहाँ पे जो कार्ड्स मुझे बता रहे हैं कि आपके पार्टनर के साथ आपका जो है कनेक्शन, ठीक है, पहले कैसा था ये मुझे देखना था। और इसके बाद मैं देखूँगी कि आप के पार्टनर के साथ जो है ना, आप अपने पार्टनर के माइंड में रहते हो कि नहीं रहते हो, ठीक है। सो यहाँ पे देखो, यहाँ पे मुझे ऐसा लगता है कि काफ़ी मुश्किलों के बाद, ठीक है, आपकी लाइफ में बहुत सारी प्रॉब्लम्स चल रही थी, उस दौरान आपके आपकी जो है ना मुलाकात इस पर्सन से हुई है। बहुत सारे लोगों की एनर्जी के अनुसार मुझे यही दिख रहा है। और कुछ लोग स्टडी के दौरान मिले हैं, कुछ लोग वर्किंग प्लेस पे मिले हैं, कुछ लोग ट्रैवलिंग के दौरान मिले हैं, ठीक है, और कुछ लोग सोशल मीडिया पे भी मिले हैं, क्योंकि यहाँ पे मेरे पास कार्ड्स हैं वो बता रहे हैं, ठीक है। ओके, सो बहुत ही अच्छा खासा रिलेशन रहा आपका आपके पर्सन के बीच। आपके पर्सन ने आपको अपनी वाइफ माना, आ, अपना हस्बैंड माना है ना, ऐसे यहाँ पे फीमेल एनर्जी ज़्यादा है, ठीक है। तो यहाँ पे मुझे यही दिख रहा है कि आपके पार्टनर ने आपको अपनी वाइफ मान लिया था। और यहाँ पे मुझे यही दिख रहा है कि बहुत अच्छी खासी अंडरस्टैंडिंग रही दोनों के बीच में। दोनों ही एक दूसरे को काफ़ी दोनों एक दूसरे के साथ काफ़ी इंजॉय कर रहे थे। यहाँ जो कार्ड्स मुझे बता रहे हैं, आपने या फिर आपको, ठीक है, आपने या फिर आपको यहाँ पे काफ़ी मुश्किलों से बाहर निकलने में आपके पार्टनर की हेल्प मिली, या तो आपने अपने पार्टनर की हेल्प की है मुश्किलों से बाहर निकालने में, या फिर आ, उन्होंने आपकी हेल्प की है। तो दोनों में से यहाँ पे एनर्जी वाइस वर्सा होगी। सो किसी ने तो यहाँ पे हेल्प किया है। ओके, सो मुझे कार्ड ये भी बता रहे हैं थ्री ऑफ कप्स के एनर्जी के अनुसार कि हाँ, आपके पर्सन के साथ आपका कनेक्शन काफ़ी बेहतर रहा है। और यहाँ पे आप जो हो, ठीक है, हो सकता है कि आप मैरिज पर्सन हो, मैरिड पर्सन हो गए, और आ, कुछ लोग मैरिड पर्सन से डील भी कर रहे हैं। तो यहाँ पे आप में उस पर्सन ने मैच्योरिटी देखी, उस पर्सन ने ये देखा कि हाँ, आप उनको बेहतर संभाल सकते हो, बेहतर अच्छे से समझ सकते हो, का क्योंकि आपकी जो एनर्जी है आपके पर्सन इससे जो है ना उनको पता चल रहा था कि हाँ हमें आ, क्या करना है क्या नहीं। एक डिसीज़न होता है ना, मेकिंग डिसीज़न जो होता है वो स्ट्रांग होता है। सो वो आपका था, आपने उनको डिसीज़न लेना सिखाया है, ज़िंदगी में कैसे आगे बढ़ते हैं ये सिखाया है। सो काफ़ी अच्छी खासी एनर्जी रही है आपकी, आपके पार्टनर के दिल में प्यार मोहब्बत सब दोनों के रिलेशनशिप में मुझे काफ़ी अच्छा दिख रहा है। लेकिन यहाँ धीरे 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 क्या हुआ, थर्ड पार्टी इन्वॉल्वमेंट आई और थर्ड पार्टी की वजह से यहाँ पे आप दोनों के रिलेशन में एक कहते हैं ना ब्लॉकेजेस आने लगे, है ना।
जो थर्ड पार्टी है, जो भी थर्ड पार्टी है, यहाँ पे द हाई प्रिस्टेस का कार्ड है और द हाई प्रिस्टेस का, प्रिस्टेस का कार्ड मुझे क्लियर बता रहा है कि जो भी थर्ड पार्टी है उसका माइंड बड़ा शार्प है, ठीक है। और माइंड जो है ना यहाँ पे कहते हैं ना कि सही भी गलत भी है ना, तो वो इंसान ऐसा है जो सही भी कर सकता है बिगड़ी हुई चीज़ों को और बिगड़ी हुई चीज़ों को आ, सही चीज़ों को बिगाड़ भी सकता है। तो वही है थर्ड पार्टी। और थर्ड पार्टी की वजह से आप दोनों का रिलेशन यहाँ पे उलझता चला गया, ठीक है। उसमें कोई क्लैरिटी नज़र नहीं आ रही थी आपके और आपके पार्टनर के बीच में। तो मुझे कार्ड्स यही बता रहे हैं आपके पार्टनर के लिए भी, ठीक है, कि आपके पार्टनर उसकी बातों में आ गए, है ना। आपके पर्सन जो है थर्ड पार्टी जो भी है उसकी बातों में ये पर्सन आते गए हैं, ठीक है, क्योंकि वो इस कदर मासूम बन करके उनके सामने कहते हैं ना कि छल लेना, है ना, मासूम बन के छलती रही या छलता रहा, है ना। तो यहाँ पे मुझे यही दिख रहा है। और फिर लड़ाई झगड़े भी होने लगे। फाइव ऑफ वैंड्स का कार्ड है आप दोनों के बीच में, तो लड़ाई झगड़े, मिसअंडरस्टैंडिंग, बहुत सारी चीज़ें आपके पर्सन ने आपको ब्लेम किया, बहुत गलत बातें बोली, है ना। किसी के कहने से इन्होंने बहुत कुछ ऐसा किया है जो आपके दिल में अभी भी जो है ना यहाँ पे आ, कहीं ना कहीं बैठ गया है आपके दिल में, है ना। तो यहाँ मुझे यही दिख रहा है कि आपके पार्टनर जो है, आपके जो पार्टनर हैं यहाँ पे आपसे लड़ाई झगड़े करते थे या किया है उन्होंने, और तब जो है ना आप दोनों का भी नो कांटेक्ट है, ठीक है। सो यहाँ पे मुझे कार्ड से ही बता रहे हैं कि ऐसा ऐसा हुआ है आप दोनों के बीच में। यहाँ पे बहुत सारे लोग ऐसे भी हैं कि उनके फ्रेंड्स हैं, ठीक है, जिनके वजह से आप दोनों का रिलेशन यहाँ पे ब्रेकअप तक पहुँच गया है और काफ़ी हद तक हो भी गया है। आप दोनों की बातें नहीं हो रही हैं काफ़ी टाइम से, कुछ लोगों का महीना दिन हुआ है, कुछ लोगों का दस दिन हुआ है, लेकिन यहाँ पे ब्रेकअप हुआ है, बातें बिल्कुल नहीं हो रही है। सो आपको जानना है कि क्या मैं उसके दिमाग में हूँ या नहीं हूँ, है ना। तो चलो रीडिंग देखते हैं और कार्ड्स निकालते हैं। Please universe, please guide me, please guide me. जो भी व्यूअर देख रहे हैं, क्या ये अपने पार्टनर के दिमाग में है? Please guide me. The Hierophant, okay, देखते हैं और cards. Please guide me. Ace of Pentacles, okay, please guide me. जो भी व्यूअर देख रहे हैं, क्या उनके पार्टनर, क्या आप उनके दिमाग में हो? Please guide me.
Two of wands, okay, और और कार्ड्स निकालते हैं हम। एट ऑफ कप्स, ओके। मुझे एहसास होता है तो ही मैं कार्ड निकालती हूँ, ठीक है। सो मैं छू करके एहसास ले रही हूँ। <laughs> मुझे लगता है कि हाँ ये कार्ड निकालना चाहिए तो मैं निकालूंगी, ठीक है। सो पहले ये card, king of pentacles, okay, और उसके बाद ये कार्ड मैंने निकाला है फाइव ऑफ कप्स, ओके। चलो बॉटम ऑफ द डेक देख लेते हैं। तो यहाँ पे किंग ऑफ सॉर्ड्स का कार्ड है, बॉटम ऑफ द डेक, ठीक है। सो गाइज यहाँ पे आ, देखो कार्ड्स आपके सामने हैं, टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉन और कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसस, ठीक है। और यहाँ पे कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसस, पाइसस के बाद जेमिनी, लिब्रा, एक्वेरियस भी है, ठीक है। तो चलो गाइज यहाँ पे कार्ड्स यही देख रहे हैं, यही आ, मैं देख पा रही हूँ आपके लिए कि क्या है कार्ड्स में। सो गाइज यहाँ पे मैं देखूँ ना तो आप अपने पर्सन के माइंड में रहते हो या नहीं, ये हमारा टॉपिक है ना। तो मुझे दिख रहा है कि आपके पर्सन जो है ना, आप अपने पर्सन के माइंड में रहते हो, ठीक है, रहते हो, तभी ये पर्सन जो है ना, देख रहे हो यहाँ पे five of cups, eight of cups, दो कार्ड्स हैं मेरे पास जो कि मुझे बता रहे हैं कि आपके पर्सन को ऐसा महसूस होता है कि आप इनके साथ ही हो, ठीक है, आप इनके साथ हो लेकिन अभी नहीं हो, ठीक है, आप आप इनके दिल में हो लेकिन एक कहते हैं ना कि शरीर से आप साथ नहीं हो, मन से दिल से उनके साथ ही हो, इनको ऐसा फील होता है। तो आपके पर्सन को आ, क्या लगता है, क्या लगता है मतलब कि आ, आप उनके दिमाग में रहते हो हर वक्त कि नहीं रहते हो, तभी ये पर्सन जो है यहाँ पे देख रहे हो फाइव ऑफ कप्स, इनको ऐसा महसूस होता है कि हाँ ये हमारा जो मिलन है ये कब होगा, है ना। कब होने का मतलब यही है कि आपके पर्सन बहुत ज़्यादा उदास रहते हैं, बहुत ज़्यादा सैड, एकदम से जब आपकी देखो आपकी जब जब याद आती है तब तब इस पर्सन की ये हालत हो जाती है। देख रहे हो इस कार्ड में हालत, ये कार्ड है ना, दोनों ही कार्ड को देखो किस कदर हो जाती है इनकी हालत, यानी कि एकदम होपलेस हो जाते हैं, एकदम से टूट जाते हैं ये ये लोग। मुझे ये भी दिख रहा है कि अ, अ, जो कार्ड्स हैं वो बता रहे हैं कि होता है ना कि एक लो फील होने लगता है कभी कभी, तो वही है कि आपके पार्टनर को लो फील होता है और ये पर्सन जो है यहाँ पे बहुत ज़्यादा तकलीफ़ महसूस करते हैं जब आप इनके साथ नहीं होते हो, आप इनके दिमाग में हर वक्त रहते हो, ठीक है। हर वक्त रहने की वजह से कुछ ज़्यादा ही एक रहता है ना कि हाँ उम्मीदें बढ़ जाती हैं, है ना। तो कुछ पॉजिटिविटी भी आती है, कुछ निगेटिविटी भी आती है। तो यहाँ पे मुझे ये पर्सन कुछ निगेटिव थॉट्स के साथ साथ कुछ पॉजिटिव थॉट्स भी हैं इनके, जो कि मैं आपसे बता रही हूँ। तो यहाँ पे ये पर्सन जो है इस रिलेशनशिप के बारे में, आपके बारे में यही सोचते हैं कि अभी जो है ना, अभी इंतज़ार करना सही होगा, क्योंकि हम दोनों के बीच में जो ये दूरियां आई हैं उसको कम होने में थोड़ा वक्त लगेगा, ठीक है। इनको थोड़ा वक्त की ज़रूरत है आपके पार्टनर को, जहाँ तक कि मुझे कार्ड्स बता रहे हैं। और जैसे ही आप इनको वक्त दे रहे हो, जितना वक्त दे रहे हो, ठीक है, इतना वक्त दो, लेकिन अधिक ज़्यादा वक्त नहीं देना चाहिए, क्योंकि यहाँ पे ये कार्ड मुझे यही बता रहे हैं कि आपके पर्सन भी कहीं ना कहीं उनके दिल में ये ज़रूर है कि हाँ जो है ना, मिलन तो होगा, डेस्टिनी ने मिलन तो लिखा है, है ना। तो यहाँ पे आपके पर्सन के माइंड में आप हमेशा ही रहते हो और हमेशा ही क्या चलता है, एक सपनों का, कहते हैं ना कि जब हम आंखें बंद करते हैं ना और हम जिससे प्यार करते हैं ना, उसका चेहरा अपने आप नज़र आता है, है ना। चाहे वो हमारी मम्मी पापा हो या फिर आ, हमारी सिस्टर्स हो, है ना, या फिर आ, हमारा बीएफ या हस्बैंड ही क्यों ना हो, जब आंखें बंद करो ना तो उनकी शक्ल नज़र आ ही जाती है, ठीक है। तो यहाँ पे कार्ड यही बता रहे हैं कि आपके पार्टनर वेट कर रहे हैं राइट टाइम का, यहाँ पे वेटिंग चल रही है। और यहाँ मुझे ये भी दिख रहा है कि आपके पार्टनर, आप अपने पार्टनर के माइंड में रहते हो, देख रहे हो ये किस कदर जो है ना ये मुस्कुरा रहे हैं, है ना। ये सारी चीज़ों को एनालाइज कर रहे हैं, सारी चीज़ों को बहुत ही बारीकी के साथ, बहुत ही शार्पनेस के साथ ये पर्सन अपनी ज़िंदगी में, आपकी ज़िंदगी में आगे बढ़ना चाहते हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पे कार्ड मुझे ये बता रहे हैं और मुझे कार्ड्स ये भी बता रहे हैं कि ये पूरी प्लानिंग कर रहे हैं, ठीक है। प्लानिंग हो रही है यहाँ पे, किस चीज़ की प्लानिंग हो रही है, तो यहाँ पे आपके साथ आगे बढ़ने की प्लानिंग हो रही है और ये पर्सन आगे बढ़ेंगे भी आपके साथ, बहुत ही हंड्रेड परसेंट चांस है कि ये पर्सन आपके साथ ही आगे बढ़ेंगे, क्योंकि और जो कार्ड्स हैं यहाँ पे एस ऑफ पेंटिकल्स, आप इनके माइंड में ही रहते हो हर वक्त। एक जो होता है ना कि कैसेट सा चलता है, यानी कि कैसेट का मतलब डीवीडी प्लेयर हुआ है होता है ना हमारे यहाँ, तो वो सारे सिचुएशन और आपकी बातें, आपकी यादें जो है ना इनके माइंड में हमेशा चलती ही रहती हैं, ठीक है। और ये पर्सन कहीं ना कहीं अपने आप को बहुत ही दबा हुआ महसूस करते हैं, मतलब कि कमज़ोर फील करते हैं जब भी आपके बारे में सोचते हैं तो ऐसा लगता है कि नहीं, मैं प्यार मोहब्बत में पड़ जाऊंगा, फिर मेरा करियर भी है, है ना, तो उस पर ध्यान नहीं दे पाऊँगा। सो इससे अच्छा है कि अपने प्यार मोहब्बत को छोड़ के अपने करियर पे, अपने वर्क पे फोकस किया जाए, है ना। तो यहाँ मुझे ये दिख रहा है। और इस रिलेशनशिप में आगे बढ़ने से पहले ये पर्सन सोचना चाहते हैं, ये पर्सन किसी से पूछना चाहते हैं, गाइडेंस लेना चाहते हैं। इसलिए मुझे लगता है कि आपके पार्टनर किसी और पर्सन के पास ये गए होंगे, उन्होंने गाइडेंस ली होगी उनसे और कहा भी होगा कि हाँ हमें क्या करना चाहिए, है ना। तो मुझे कार्ड्स यही बता रहे हैं कि आपके पर्सन जो है यहाँ पे आप उनके दिमाग में हमेशा ही रहते हो, हमेशा किसी ना किसी बात को लेकर के ये पर्सन चर्चा करते रहते हैं, ठीक है। अपने मन में, अपने दिल में, है ना, इनके हमेशा ही आप समाये समाये रहते हो, ठीक है। सो कार्ड्स की एनर्जी के अनुसार यही है। और मैं रीडिंग को अब हम यहीं यहीं पे ख़त्म करना चाहेंगे, क्योंकि मैं मैं भी थोड़ा सा जो है ना, मुझे भी कुछ काम है, कुछ काम क्या बहुत काम है मेरे पास, <laughs> अभी अपॉइंटमेंट्स हैं। सो, मिलते हैं नेक्स्ट रीडिंग में। इसलिए मैं रीडिंग छोटी कर रही हूँ क्योंकि मैं थक चुकी हूँ। <laughs> सो, मिलते हैं नेक्स्ट रीडिंग में, तब तक हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और खुश रहिए। बाय।